Hello friends, welcome back to our channel. आज हम बात करेंगे RPF constable and SI new recruitment 2023 के बारे में, जिसकी एक नई नोटिफिकेशन जारी कर दी गई है। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि आने वाली सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए हम फटाफट से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हम RPF constable new recruitment 2023 post details check करेंगे। अगर हम टोटल नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो हमारा टोटल नंबर ऑफ पोस्ट 20,000 plus पदों के लिए आपको भर्ती देखने को मिल जाएगी। अगर हम RPF constable vacancy 2023 post name की बात करें तो हमारा पोस्ट नेम कांस्टेबल के लिए 18,000 और सब इंस्पेक्टर यानी एसआई के लिए 2,000 वैकेंसी रखी गई है। अगर हम RPF constable new recruitment 2023 eligibility criteria की अगर हम बात करें तो सबसे पहले अगर हम कांस्टेबल के लिए एज लिमिट की बात करें तो मिनिमम एज लिमिट 18 साल से लेकर मैक्सिमम एज लिमिट की बात करें तो 25 साल तक रखा गया है, यानी 18 साल से लेकर 25 साल तक के सभी कैंडिडेट कांस्टेबल के फॉर्म के लिए आवेदन कर पाएंगे। सब इंस्पेक्टर की बात करें तो 20 साल से लेकर 25 साल तक के सभी कैंडिडेट इस फॉर्म के लिए आवेदन कर पाएंगे। अगर हम एज रिलैक्सेशन की बात करें तो एज रिलैक्सेशन भी आपको दिया जाएगा गवर्नमेंट के रूल के अकॉर्डिंग। SC ST candidates के लिए 5 साल और OBC candidates के लिए 3 साल की छूट दी जाएगी। अगर हम RPF constable and SI new recruitment 2023 education qualification की अगर हम बात करें तो सबसे पहले कांस्टेबल की पोस्ट की बात करें तो कांस्टेबल के लिए अगर आपने इंडिया के किसी भी बोर्ड से 10वीं पास की है तो ही आप इस फॉर्म के लिए आवेदन कर पाएंगे। अगर हम सब इंस्पेक्टर की बात करें तो सब इंस्पेक्टर के लिए अगर आपने इंडिया के किसी भी यूनिवर्सिटी से बैचलर ऑफ डिग्री की है तो ही आप इस फॉर्म के लिए आवेदन कर पाएंगे। अगर हम RPF constable recruitment 2023 PET PST details for male candidates की बात करें तो सबसे पहले अगर हम रेस की बात करें तो 1.6 kilometre race in 5 minutes यानी 5 मिनट्स 45 सेकेंड्स यानी 1.6 किलोमीटर की दौड़ लगानी है, 5 मिनट 45 सेकेंड टाइम दिया जाएगा मेल कैंडिडेट्स के लिए। अगर हम चेस्ट की बात करें तो 80 to 85 centimetre chest only for male candidates के लिए रखा गया है। अगर हम लॉन्ग जंप की बात करें तो 12 feet 3 inch, high jump 4 feet 3 inch रखा गया है। अगर हम फीमेल कैंडिडेट्स की बात करें तो फीमेल कैंडिडेट्स के लिए race 800 metre race in 3 minutes यानी फीमेल कैंडिडेट्स को 800 मीटर की दौड़ लगानी है, 3 मिनट 40 सेकेंड टाइम दिया जाएगा। अगर हम लॉन्ग जंप की बात करें तो 9 feet 3 inch, high jump 3 feet 3 inch, chest नहीं दिया गया है। अगर हम हाइट की बात करें तो 157 सेंटीमीटर फीमेल कैंडिडेट्स के लिए। अगर हम all India SC ST candidates की हाइट की बात करें तो 152 सेंटीमीटर रखा गया है।
अगर हम RPF vacancy new recruitment 2023 selection process की बात करें तो हमारा सिलेक्शन प्रोसेस सबसे पहले हमें रिटन एग्जाम CBT mode देना है, यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट। उसके बाद फिजिकल टेस्ट डिटेल्स यानी PET, PST, physical standard test और फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट। उसके बाद हमारा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया जाएगा। उसके बाद हमें मेडिकल टेस्ट देना है यानी मेडिकल एग्जामिनेशन। उसके बाद हमारा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया जाएगा। उसके बाद हमारा फाइनल मेरिट लिस्ट बनाया जाएगा। अगर हम RPF constable and SI new recruitment 2023 syllabus की बात करें तो सबसे पहले पार्ट्स में हमें जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स के लिए। दूसरे पार्ट्स की बात करें तो अर्थमेटिक के क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा 35 क्वेश्चन 35 मार्क्स के लिए। तीसरे पार्ट्स की बात करें तो जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग के क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएगा 35 क्वेश्चन 35 मार्क्स के लिए। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस की बात करें तो 120 क्वेश्चन 120 मार्क्स के लिए रखा गया है। अगर हम RPF constable and SI new recruitment 2023 application fees की बात करें तो हमारा एप्लीकेशन फ़ीस अगर हम जनरल OBC candidates की बात करें तो 500 रुपये की फ़ीस रखी गई है। SC ST and female candidates की बात करें तो 250 रुपये की फ़ीस रखी गई है, यानी जनरल OBC candidates को 500 रुपये और SC ST and female candidates को 250 रुपये की फ़ीस पे करनी है। अगर हम पेमेंट मोड की बात करें तो हमारा पेमेंट मोड ऑनलाइन मोड रखा जाएगा, यानी आप डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग किसी भी माध्यम से आप अपना फीस पे कर पाएंगे। अगर हम RPF constable new recruitment 2023 important date and important link की बात करें तो मैंने इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे प्रोवाइड करा दिया है। अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो इस वाले लिंक पे विजिट करके आप यहां से अप्लाई कर सकते हैं। अगर हम इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करें तो आपको ये नवंबर के महीने में देखने को मिल जाएगी। नवंबर 1 से लेकर नवंबर लास्ट तक आपको देखने को मिल जाएगी। अगर आप ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना चाहते हैं तो इस वाले लिंक पर विजिट करके आप यहाँ से ऑफिशियल साइट पर जा पाएंगे। अगर आप भी RPF के फॉर्म के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो जैसे ही इसकी कोई और भी नई अपडेट आती है तो मैं इसकी जानकारी आपको नेक्स्ट वीडियो में देने की कोशिश करूंगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।